नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में तो आज हम मशीन में अंडे रखने वाले थे इंक्यूबेटर में अपने तो उससे पहले अंडे रखने से पहले हमको किस प्रकार जाच करनी है आपको इस वीडियो में हम बताएंगे तो बने रही है दोस्तों तो सबसे पहले आप ऐसे अंडे ले लीजिए उसके बाद आपको क्या करना है वो हम बताते हैं उसके बाद आपको लाइट आफ कर लेनी है आपको ऐसे पता नहीं चलेगा कौन से अंडे टूटे हैं या कौन से क्रैक हैं हलके क्रैक भी होते हैं अंडों में दोस्तों तो चलिए हम आप हónग को ये वाइल के लेना उसके फ्लैस चला ले लिएक है तो ये देखिए दोस्तों हमारे पास एक अड़ा है आपको ऐसे पदा नहीं चलेगा ये तूटा या नहीं तूटा तो चलिए हम इसकी जाच करते हैं दोस्तों च्छह आक आपने जो है जैसे हम अंडों की Candling करते हैं उसे प्रकार से उसको check करना है दोस्तों हम इस में लगा लेंगे यह देखिए आपके समने हैं और दूसरी दारब से यह देखिए इस तो लगाएं और यह देखिए दोस्तो देखिए आपके इस प्रकार इसमें क्रैक देखेगा तो यह अंड़ा टूटा है हमें इंक्यूबेटर में नहीं लगाना है तो चलिए अब दूसरा अंड़ा भी हम ट्राइ करते हैं पहले ही अलग कर रखें तो आपको मैं इसी से समझा देता हूं तो यह देखिए दोस्तों महरे बास जो ondha है यह देखिए दोस्तों इसमें जो है कोई भी क्रैक या कुछ नहीं है क्रैक होगा तो आपको दिख जाएगा कि कुछ क्रैक नहीं है इसमें तो यह अंड़ा सही है हम इससे इंक्यूबेट्र में रख सकते है चलिए अब एक औ इस प्रकार आपको टूटा हुआ अंडा जो है दिख जाएगा यह देखिए मैंने पहले अलग कर रखें आपकी सुविदा के लिए ताकि वीडियो जादा लंबी न बने तो यह देखिए दोस्तों यह टूटा हुआ तो इस प्रकार आप अंडे अलग कर सकते हैं और सही अंडे जो होंगे उसे ही इंक्यूबेटर में लगाएं तो आपको फायदा रहेगा और इसके बाद शटाई करने के बाद आपको इने सैनिटाइजर थोड़ थोड़ा सैनिटाइजर मारके कपड़े से जो है सुका के आपको मशीन में रख देना तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही इसे और जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और लाइक करें दोस्तो धन्यवाद